सनातन धर्म के लिए एक नहीं हजार Munawar Faruqui कुर्बान। मुनव्वर ना तो मेरा दोस्त है और ना ही भाई, ये शब्द है एल्विश यादव के। लेकिन सवाल ये है कि ऐसा क्या हो गया कि अब एल्विश यादव को हाथ जोड़कर माफी भी मांगनी पड़ रही है और अपने दोस्त के लिए ये सब बातें भी कहनी पड़ रही हैं। अभी तक तो एल्विश मुनव्वर के साथ गले मिल रहे थे, लेकिन क्या अब उन्होंने अपने फैंस के लिए, सनातन धर्म के लिए अपने दोस्त की कुर्बानी दे दी है? ऐसे ही कुछ बातें सोशल मीडिया पर एल्विश के खिलाफ चल रही हैं, लेकिन आपके मन में जरूर आ रहा होगा कि क्यों एल्विश ने माफी मांगी है। एल्विश यादव पिछले कुछ समय से काफी परेशानियों में हैं। पहले Munawar Faruqui के साथ उनकी फोटो को लेकर उन्हें ट्रोल किया गया, इसके बाद मैक्सटर्न के साथ उनकी लड़ाई हो गई। अब एल्विश ने अपना एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वो अपने धर्म और मुनव्वर के साथ फोटो को लेकर हो रही कंट्रोवर्सी के बारे में खुलकर बात कर रहे हैं। इतना ही नहीं, एल्विश ने वीडियो में सबसे हाथ जोड़कर माफी मांगी है। मुनव्वर वीडियो में कहते हैं कि एक फोटो मेरी मुनव्वर के साथ बहुत ज्यादा वायरल हुई है, जिसे देखकर सब बोल रहे हैं कि मैं उसे गले लगा रहा हूँ, बातें कर रहा हूँ। कई लोग इससे नाराज हो गए हैं और मुझे फेक हिंदू और गद्दार बोल रहे हैं। आगे एल्विश ने कहा कि गद्दार बड़ा शब्द है, लेकिन चलो मैंने आपकी बात भी सहन कर ली। कई ने कहा कि एल्विश में ईगो बहुत ज्यादा है और ये माफी नहीं मांग रहा है, तो ऐसा नहीं है, मैं आप सबसे माफी मांगता हूँ। एल्विश बोलते हैं कि अपने हिंदू धर्म, सनातन धर्म पर एक नहीं हजार मुनव्वर कुर्बान है। उनको ना मैं अपना भाई मानता हूँ और ना ही दोस्त, मेरे लिए मेरा धर्म सबसे बड़ा है। एल्विश आखिरी में कहते हैं कि मेरा आप सबसे निवेदन है कि सोशल मीडिया पर जो भी चल रहा है उसे खत्म कर दो। हिंदू हिंदू आपस में लड़ रहे हैं, हम अपने धर्म के साथ सदा खड़े हैं और मैं हाथ जोड़कर अपने हिंदू समाज से कहूंगा कि आपस में ना लड़ें। मैं आप सबसे सॉरी कहूंगा जिसके लिए आप सभी को बुरा लगा है। आपको बता दें कि एल्विश ने ये तक कहा कि इन सब चीज़ों की वजह से उन्हें फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा परेशानियों का भी सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उनके फॉलोअर्स ना तो मुस्लिम हो पाते हैं और ना ही पाकिस्तानी, क्योंकि वो ज़्यादातर ऐसी बातें कहते हैं जो हिंदू समाज को ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती हैं, इसलिए वो अपने फॉलोअर्स भी खोते हैं, फाइनेंशियली नुकसान भी उठाते हैं और सोशली धमकियां भी दी जाती हैं, लेकिन इसके बावजूद वो अपने धर्म को प्रमोट करते हैं। ये सारी बातें एल्विश ने अपनी वीडियो में कही और उन्होंने कहा कि मेरा धर्म मेरे लिए सबसे ऊपर है और इसके लिए मैं चाहे फिर हजार मुनव्वर कुर्बान कर दूंगा। तो इस एल्विश की पूरी वीडियो को लेकर आपका क्या मानना है? एल्विश का बयान और एल्विश की ये वीडियो आपको कैसी लगी? एल्विश के थॉट्स के बारे में आपका क्या मानना है? जाते जाते हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इसी तरह जुड़े रहिए NewsBook के साथ।